जय हिंद, गुड आफ्टरनून सभी बच्चों का स्वागत। मेरा नाम है shivam tiwari और आप देख रहे हैं आपकी फेवरेट क्लास जिसको हम लोग बोलते हैं General Awareness के लिए प्रैक्टिस, राइट। मतलब बहुत सारे जीके, जीएस, करंट अफेयर सवाल जवाब हम लोग इस अपनी प्यारी सी क्लास में देखते हैं। तो आ जाएंगे सभी बच्चे। गुड आफ्टरनून, जय हिंद। सर बाल को क्या हुआ? अच्छा, बाल नहीं दिख रहे हैं, ग्रीन स्क्रीन लगाई गई है इसलिए बाल उड़ गए हैं। ये तो रही मजाक की बात। परिवार में एक जन हमारे अब इस दुनिया में नहीं है, तो जो रीति रिवाज आदि आपने सुना होगा तो उसी हिसाब से आपके सर के बाल अभी नहीं दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल। कैप यूज्ड नहीं, कैप वगैरह अभी यूज नहीं करने का। सब बच्चे तैयार? चलिए पढ़ाई की तरफ आते हैं। पहला सवाल आपके सामने, सभी लोग तैयार हैं या नहीं हैं? यस सर, अनिल जी बोल रहे हैं यस सर। एक बार मुस्कुरा तो दो, ऐसा तो लग नहीं रहा है ना कि कोई मार मार के यहां पर लेकर आया है तुमको कि चलो बैठो पढ़ने, ऐसा तो नहीं है ना? सब लोग खुद से आए हैं, खुशी खुशी आए हैं। तो जल्दी से सभी लोग एक बार मुस्कुरा दो, थोड़ा इमोजी का फायदा उठा लो, है ना। एप्पल नाम की कंपनी ने इतनी मुश्किल से इमोजी बनाया है और हर कंपनी वाले उसको फॉलो कर रहे हैं, तो थोड़ा तो उपयोग करो। वाह, अब लग रहा है कि दिवाली है। चलो सवाल नंबर एक आपके सामने, Khan सर को हाय बोल दीजिए, और भी बहुत सारे सर आपके सामने हैं। सवाल नंबर एक, आईसीसी टी ट्वेंटी पुरुष विश्व कप 2024 के फाइनल में भारत ने किस टीम को हराया? Which team did India defeat in final of ICC T20 Men's World Cup 2024? ये सवाल कल हुआ तो नहीं था ना? बहुत जबरदस्त, ऑप्शन सी सभी बच्चे बोल रहे हैं। अरे सी कैसे होगा भाई, दक्षिण अफ्रीका को हराया था क्या? मुझे तो लग रहा है कि ऑस्ट्रेलिया को हराया था। नहीं नहीं नहीं, तुम बच्चे गलत बोल रहे हो। देखो, इंडिया की टीम ने वेस्ट इंडीज पर, कौन सा एडिशन था? एडिशन नंबर था नौ। कहां हो रहा था? यूएसए और वेस्ट इंडीज पर, और वेस्ट इंडीज नाम के देश पर आयोजन हो रहा था। कौन सा एडिशन? नौवां एडिशन। और इसमें विजेता कौन सी टीम थी? इंडिया की टीम विजेता थी। देखो मैंने बोल क्या दिया, ऑस्ट्रेलिया की टीम को हराया था। एक बच्चा लिख भी रहा है कि सर ऑस्ट्रेलिया को हराया था। एक बच्चा तो अलग ही दुनिया का आंसर लेकर आया है, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु आरसीबी लिख रहा है। अरे भैया, इतना तुम्हारी कुटाई होगी ना कि अदरक भी शर्मा जाएगी कि कुटाई तो मेरी होती है। आंसर साउथ अफ्रीका हो जाएगा। इंडिया विजेता है, इंडिया जीत गई थी।
इंडिया विजेता थी, आपको याद है ना। फिर जैसे ही इंडिया जीतती है, तीन खिलाड़ी सामने निकल कर आते हैं, हमारे जड्डू भैया रविंद्र जडेजा, विराट कोहली है ना, किंग कोहली और हिटमैन रोहित शर्मा, और इन्होंने आते ही टी ट्वेंटी फॉर्मेट से अपने रिटायरमेंट की घोषणा कर दी। ठीक है, चलिए, और ये कुछ बातें भी लिखी हुई हैं कि man of the series Jasprit Bumrah थे, man of the match final के विराट कोहली थे, बारबोरा स्टेडियम ओवल स्टेडियम पर हुआ था फाइनल का मैच। अगला सवाल आपके सामने, चौदहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप का विजेता कौन सी team? Which team won the fourteenth Hockey India Senior Women's National Championship? Cricket की बात आती है तो हम लोग को याद रहता है, याद कराने की जरूरत नहीं पड़ती है। एक सवाल पूछा जाएगा, पांच सवालों के उत्तर मिल जाएंगे, ऐसी बात रहती है। इसीलिए एग्जामिनर को भी क्रिकेट के सवालों से थोड़ी नफरत सी है, कुछ कुछ चीजें पूछ लेता है लेकिन ज्यादातर क्रिकेट की बात नहीं करता है एग्जामिनर। अब यहां पर हॉकी की बात की जा रही है, आप बोलेंगे हरियाणा की टीम जीत गई थी सर, ये राष्ट्रीय सीनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप, कौन सी टीम? हरियाणा की टीम जीत गई थी। ठीक है, अगला सवाल, नवंबर में भारत का कौन सा राज्य संगाई महोत्सव मनाता है? बताइए आंसर क्या है। संगाई महोत्सव की बात की जा रही है, तो संग संग किसके रहोगे, याद करो, जिसके पास होंगे कौन भैया? याद आया? नहीं याद आया? अरे याद करो, एक राजकीय पशु, इस राज्य का राजकीय पशु भी है जिसका नाम है संगाई। राजकीय पशु का नाम भी क्या है? संगाई। ठीक है मनी भैया, बिल्कुल, जिसके पास होंगे मनी उसके सब लोग होंगे संग। ठीक है, याद आया विनोद? विनोद ही नहीं आया, याद तो आ गया है। अनिल, रानी, अरविंद, बबलू, राधा, केजीएस यूजर, अरे विनोद जी हमारे साथ हैं। वाह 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 वाह, मुझे तो लग ही रहा था कोई ना कोई विनोद नाम का तो होगा। दो दो विनोद हैं, एक विनोद शर्मा, एक विनोद कुमार शर्मा। वाह वाह, देख रहा है विनोद, दो दो विनोद हमारे साथ हैं। जयंत, चलिए गुड आफ्टरनून। तो मणिपुर का राजकीय पशु संगाई है और उसी को समर्पित एक खेल जिसका नाम है संगाई महोत्सव का आयोजन नवंबर माह में किया जाता है। कहां पर किया जाता है? तो किया जाता है मणिपुर के अंदर। ठीक है, गुजरात में भी कई सारे फेस्टिवल होते हैं, राइट। असम में आपको बिहू देखने के लिए मिलता है, असम में आपको बिहू देखने के लिए मिलता है। आपको देखने के लिए मिला गुजरात में अंतरराष्ट्रीय पतंग महोत्सव कहाँ होता है?
अंतरराष्ट्रीय स्तर वाला पतंग महोत्सव कहां होता है? गुजरात में, ठीक है। और तमिलनाडु में जल्लीकट्टू, पोंगल का नाम सुने हो ना? पोंगल चार दिवसीय उत्सव, इसका तीसरा दिन मल्लीअट्टू के नाम से मनाया जाता है और जिसको जल्लीकट्टू बैल लड़ाई हो जाती है, ठीक है। एक देश है जिसमें बुल फाइटिंग राष्ट्रीय खेल है, उस देश का नाम तो बता दो। बुल फाइटिंग राष्ट्रीय खेल है एक देश का। जैसे यहां जल्लीकट्टू होता है भारत के अंदर, वैसे ही बुल फाइटिंग एक देश का राष्ट्रीय खेल है। वेरी गुड, क्या बात है, जबरदस्त तैयारी एकदम जोरों पर। इसमें याद करने की जरूरत क्या थी? बुल से लड़ाई होगी तो होगा ना तुमको पेन, बुल से लड़ाई होगी तो होगा तुमको पेन, इसलिए इसका आंसर क्या है? इस पेन। इस पेन को मैं क्या नाम दूं? मत नाम दो। शास्त्रीय संगीतकार विलायत खान किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? Classical musician Vilayat Khan is associated with which musical instrument? Sitar, बांसुरी, सरोद, संतूर। संतूर साबुन से नहाना है और शिव जी के भजन गाना है शर्मा शर्मा के। संतूर साबुन से नहाना है, शिव जी के भजन गाना है शर्मा शर्मा के। शिव शर्मा और भजन सोपोरी, शिव शर्मा भजन सोपोरी संतूर से संबंधित, ठीक है। सरोद आपने बोला अमजद अली खान, आम ज्यादा पक गया अमजद, आम ज्यादा अमजद अली खान। इसके अलावा अलाउद्दीन खान, इसके अलावा आप बोलेंगे विश्वजीत, इसके अलावा आप बोलेंगे हाफिज, इसके अलावा आप बोलेंगे दारू वाला जरीन दारू वाला, ये सारे सरोद वादक हो जाएंगे। बांसुरी की बात करते हैं, कुंजमणि है ना, कुंजमणि। और कौन हो गए? पन्नालाल घोष, हरिप्रसाद चौरसिया, ठीक है, एन नीला, बहुत सारे नाम। और इस प्रश्न का आंसर विलायत खां। विलायत, विलायत कौन जाता है, विदेश कौन जाता है? सितारे जाते हैं, स्टार्स जाते हैं। सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, शाहरुख खान, ये कौन है? स्टार्स हैं, सितारे। सितारे कहाँ जाएंगे? विलायत जाएंगे, है ना। ए फॉर आलू एक बच्चा बोल रहा है, मैं नहीं मानूंगा, ए फॉर एप्पल ही मैं मानूंगा।
प्रिंटेबल पीडीएफ दीजिए सर, नहीं देंगे। प्रिंटेबल पीडीएफ ऐसे थोड़ी मिल जाएगी, आप खुद से क्या मेहनत करोगे अगर प्रिंटेबल पीडीएफ ही मिल गई तो, है ना, थोड़ी मेहनत खुद से। आ जाइए, भारतीय संविधान में राजनीति भारतीय संविधान में राजनीति के निदेशक सिद्धांतों को किस देश के संविधान से लिया गया है? The directive principle of state policy in the Indian Constitution have been taken from the Constitution of which country? चार विकल्प, जर्मनी, कनाडा, आयरलैंड, ब्रिटेन। हमारे यहां का अधिकतम संविधान कहां से लिया गया है? ब्रिटेन से लिया गया है, क्योंकि ब्रिटेन नाम का देश हमारे ऊपर अधिकार कर रहा था, हम उसके गुलाम हुआ करते थे। तो संसदीय शासन प्रणाली भी हमने कहां से ली? संसदीय शासन प्रणाली हमने कहां से ली? ब्रिटेन। कहां से ली? ब्रिटेन। आयरलैंड से आपको मिला राज्य के नीति निदेशक तत्व, है ना, राज्य के नीति निदेशक तत्व मतलब सरकार वो काम करेगी जब सरकार के पास क्षमता होगी, जब सरकार चाहेगी। ये ऐसी चीजें होती हैं जिसके लिए आप केस नहीं कर सकते कि हम सरकारी, है ना, हम सरकारी एजुकेशन, हम एजुकेशन फ्री करेंगे। मान लीजिए हमने संविधान में लिख दिया नीति निर्देशक तत्व में, आज ही हमारे पास इतना पैसा नहीं है कि हम सबका एजुकेशन फ्री कर दें, लेकिन कभी जब हमारे पास पैसा होगा, जब हमारे पास संभव होगा, तब हम कर देंगे। यही होगा राज्य के नीति निर्देशक तत्व। ठीक है। जर्मनी, कनाडा, कनाडा में आपातकाल आपको मिल जाएगा। ठीक है, आपने बोला जर्मनी में आपको आपातकाल मिल जाएगा, जर्मनी में आपको आपातकाल मिल जाएगा। कनाडा से संघवाद का सिद्धांत लिया गया है। संघवाद, संघवाद मतलब केंद्र की इंपॉर्टेंस तो है, लेकिन राज्य की इंपॉर्टेंस भी है। राज्य को आप इग्नोर नहीं कर सकते, है ना। चलिए, दादा साहब फाल्के पुरस्कार के निम्नलिखित में से किस प्राप्तकर्ता ने इसे मरणोपरांत प्राप्त किया? Which of the following recipient of the Dada Saheb Phalke award received its posthumously? बताइए आंसर क्या। देखिए, अब आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि सर दादा साहब फाल्के जितना मुझे याद आ रहा है इस साल चौवनवे नंबर का प्रदान किया गया है मिथुन चक्रवर्ती जी को।
इसका मतलब क्या यह है सर कि पूरे 54 विजेता याद करने पड़ेंगे? नहीं, नहीं, है ना, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहां पर बात की गई है मरणोपरांत की। आज तक सिर्फ और सिर्फ दो ही व्यक्तियों को मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया गया है। कौन कौन? एक है पृथ्वीराज कपूर, इनको 1971 के अंदर दिया गया था, और एक है विनोद खन्ना जी, 2017 में इनको मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया गया था। तो दादा साहब फाल्के जो कि सिनेमा क्षेत्र के सर्वोच्च पुरस्कार कहे जाते हैं, आज तक के इतिहास में सिर्फ दो लोगों को मरणोपरांत दिए गए हैं, एक पृथ्वीराज कपूर साहब को और दूसरे विनोद खन्ना जी को। ठीक है, मेरा बोलना तो यह है, मेरा मत यह है कि भारत रत्न पुरस्कार भी, उसमें भी एक क्लॉज जोड़ना चाहिए कि सिर्फ जीवित लोगों को ही वो देना चाहिए, है ना, क्योंकि आ, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अब हमारे बीच नहीं हैं, उनका योगदान तो आ, अतुलनीय है, किसी से आप तुलना कर ही नहीं सकते। लेकिन अभी जो लोग हमारे बीच में हैं उनके योगदान को प्रोत्साहन देना ज्यादा जरूरी है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जो अब हमारे बीच में नहीं है तो उनका योगदान हम नहीं याद रख सकते, लेकिन जो लोग जीवित हैं उनको तो कम से कम फिर मौका मिलेगा, है ना। नहीं तो मरणोपरांत में तो आधे टाइम पॉलिटिक्स हो जाती है, है ना, कि जहां पर चुनाव होने वाला है, जहां पर से वोट से हमें फायदा है, वहां वहां के लोगों को दे दो, बढ़िया तरीके से वहां के लोग खुश हो जाएंगे, है ना। चलिए, बिल्कुल रतन टाटा जी को भी मिलना चाहिए। बहुत ही ज्यादा आशा है कि अगली बार का भारत रत्न रतन टाटा जी को दिया जाना चाहिए। ठीक है, विनोद खन्ना जी को दिया गया था 2017 का मरणोपरांत पुरस्कार दिए गए ऑप्शंस में से एक है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य मुख्य रूप से जम्मू और कश्मीर राज्य का है? पहली बात तो ये कि आया हुआ ये सवाल है किसी ना किसी परीक्षा का, और दूसरी बात ये कि अब राज्य नहीं है जम्मू कश्मीर, अब यूनियन टेरिटरी हो गया है। जब ये सवाल आया था एग्जाम में तब जम्मू कश्मीर स्टेट हुआ करता था, तो बिल्कुल भी बुरा नहीं मानना है। दिए गए विकल्पों की बात करते हैं तो विदेशिया का संबंध बिहार से हो जाता है, विदेशिया का संबंध बिहार से हो जाता है। कर्मा का संबंध, कर्मा तो कई सारे राज्यों में होता है, मध्य प्रदेश में होता है, बिहार में होता है, लेकिन मुख्य रूप से कर्मा झारखंड में आपको मन, देखने के लिए मिलता है, मुख्य रूप से बात की जा रही है। ठीक है, इसके अलावा स्वांग की बात करते हैं, स्वांग आपको राजस्थान में देखने के लिए मिल जाता है, स्वांग आपको राजस्थान में मुख्य रूप से देखने के लिए मिल जाता है। और इस प्रश्न का आंसर राउफ हो जाता है। राउफ, हीकत, धूमल, भांड पाथेर, ये सारे लोक नृत्य आपको जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के देखने के लिए मिल जाते हैं। कोई समस्या यहां तक? कोई समस्या? उतना आसान तो नहीं है ना आज, थोड़ा कठिन है ना। भारत रत्न मिलने से क्या क्या फायदा होता है? बहुत सारे फायदे होते हैं, आप गूगल कर लीजिएगा। मुख्य रूप से इसमें कोई प्राइज मनी नहीं होती है। सर जब कोई प्राइज मनी नहीं है तो फायदेमंद कैसे हुआ? कोई टैक्स भी नहीं है, कोई टैक्स भी नहीं है, है ना सर। कर्मा फेस्टिवल है ना, आ, कर्मा, बिहू, कुछ चीजें ऐसी हैं कि उत्सव भी हैं, लोक नृत्य भी है, है ना, हर चीज के रूप में वो मनाया जाता है। सर दादा साहब फाल्के किस क्षेत्र में दिया जाता है? सिनेमा क्षेत्र का सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार दादा साहब फाल्के पुरस्कार है। विश्व के सबसे बड़े सिनेमा पुरस्कार ऑस्कर, भारत के सबसे बड़े फिल्म पुरस्कार दादा साहब फाल्के। ठीक है, पूरा खर्चा भारत सरकार उठाती है, बिल्कुल कोई भी टैक्स नहीं लगता है। जिस भी व्यक्ति को भारत रत्न मिलता है आजीवन कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, हर एक चीज फ्री रहेगी। किसी भी देश जाएगा वो तो भारत सरकार के खर्च पर जाएगा। वरीयता क्रम में मौका मिलेगा। वरीयता मतलब क्या? मान लीजिए एक जगह, मान लीजिए रिपब्लिक डे है, गणतंत्र दिवस है, यहां पर मुख्य अतिथियों को बुलाया गया, कई सारे लोगों को बुलाया गया। अब जो कुर्सी लगेंगी ना, तो इसमें एक दो तीन चार पांच छह सात, सातवें नंबर पर भारत रत्न विजेता बैठेगा। यहां राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, आ, ये चीफ जस्टिस, इन लोगों के साथ में सातवें नंबर में, मतलब किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री राज्यपाल से ऊपर, समझ रहे हो, बहुत ऊपर। जून 2024 में किसकी जीवनी स्वर स्वामिनी आशा का विमोचन मुंबई में आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत जी के द्वारा किया गया? Asha Bhosle, very good. तो यहां पर आशा अगर आप नाम देखते हो, ऑप्शन में आते हो, तो दिए गए विकल्पों में एक ही आशा आपको देखने के लिए मिल रही हैं, आशा भोसले मैडम। ये आशा भोसले मैडम आपको देखने के लिए मिलेंगी। और ये कौन है? भारत के सबसे शक्तिशाली व्यक्तियों में से एक, मोहन भागवत जी। ठीक है। ब्रेकिंग रॉक्स एंड बैरियर नामक पुस्तक के लेखक कौन? Who is the author of the book Breaking Rocks and Barriers?
Sudipta Sen Gupta, very good. Bala Subramaniam, Bala शैतान का साला बाला, है ना? तो बाला जी के द्वारा लिखी गई है हाल ही में एक किताब जिसका नाम है power within, power within, power within, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को केंद्र में रखकर। आलिया भट्ट ने किताब लिखी है Ed finds a home, Ed finds a home, ठीक है, सुदीप्त सेन गुप्ता, ये एक पर्वतारोही सुदीप्त सेन गुप्ता की तस्वीर आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। एक कंप्यूटर में हमेशा निम्नलिखित में से क्या होता है? A computer always has which of the following? Keyboard, CPU, graphic card, mouse. Mouse के बिना कंप्यूटर हो सकता है? हो सकता है। कीबोर्ड के बिना कंप्यूटर हो सकता है? हो सकता है। ग्राफिक कार्ड के बिना कंप्यूटर हो सकता है? हो सकता है। सीपीयू के बिना कंप्यूटर हो सकता है? नहीं हो सकता है, है ना। माउस किसी कंप्यूटर का हाथ मान लीजिए, कीबोर्ड किसी कंप्यूटर का पैर मान लीजिए, ग्राफिक कार्ड किसी कंप्यूटर की आ, किसी आ, कंप्यूटर की बॉडी मान लीजिए, जैसे इंसान का चेहरा होता है वैसे आप ग्राफिक कार्ड मान लीजिए, है ना। लेकिन सीपीयू मतलब दिमाग, दिमाग के बिना कोई जिंदा रह सकता है? नहीं। कंप्यूटर का ब्रेन क्या है? सीपीयू, ठीक है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। जेपीईजी का पूर्ण रूप क्या है? Full form of JPEG. Central processing unit CPU का फुल फॉर्म है। जेपीईजी का फुल फॉर्म क्या है? चार विकल्प आपके सामने आया हुआ सवाल है। अरे शिवम जी भी हमारे साथ हैं, शिवम कुमार, शिवम जी, हम भी शिवम जी, कैसे हो आप? बढ़िया। Joint photographic experts group, joint photographic experts group, मुख्य रूप से जो फोटो वगैरह आप देखते हो ना, फोटो कई सारे फॉर्मेट में आपको दिखती है, जैसे एक पीएनजी फॉर्मेट हो गया, एक एमपी3 फॉर्मेट, एमपी3 में तो गाने होते हैं, ठीक है, और जेपीजी, जेपीईजी फॉर्मेट, ठीक है। शिवम सिंह भी हमारे साथ हैं। शिवम सिंह बुरा मान गए, सर आपने मेरा नाम नहीं लिया, बताइए।
आप शाकाल क्यों बन गए सर? मेरा मन किया इसलिए मैं शाकाल बन गया। अगली बार मन करेगा तो मोगैम्बो बन जाऊंगा, या अगली बार मन करेगा तो कटप्पा बन जाऊंगा, है ना। तुम में से किसी बच्चे को पीछे से तलवार मारनी है, छुरा। चलिए अगला सवाल। लॉर्ड डलहौजी ने भारतीय राज्यों को अपने अधीन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रोग्राम अपनाया था? Which of the following was adopted by Lord Dalhousie to sub, uh, subjugate the Indian states? मतलब भारतीय राज्यों को अपने अधीन करने के लिए एक भैया थे जिनका नाम था लॉर्ड डलहौजी, जिनके शासनकाल में बहुत ज्यादा असंतोष आ गया था जनता के अंदर। जैसे ही इनका शासनकाल खत्म हुआ तुरंत से पहला स्वतंत्रता संग्राम हो गया आजादी का, अठारह सौ सत्तावन वाला, है ना। बताइए आंसर क्या? ऑप्शन बी। अरे क्या बात कर रहे हो यार, स्थायी ये होगा ना, ऑप्शन डी होगा, स्थायी बंदोबस्त, स्थायी बंदोबस्त, policy of permanent settlement, option D, option D है ना। देखो जयंत जी का आंसर बिल्कुल सही, रंजन जी का आंसर बिल्कुल सही, ऑप्शन डी। रॉलेट एक्ट वाले कुछ आ गए हैं, विक्रम बोल रहे हैं ए होगा, बबलू बोल रहे हैं ए होगा। मतलब इतना इन लोग बच्चों को कुटाई करनी चाहिए। कल बोल रहे थे कि सर थोड़ा कठिन सवाल लेकर आइए, थोड़ा कठिन, है ना। स्थायी बंदोबस्त कॉर्नवालिस, लॉर्ड मैं बिल्कुल नहीं लगाऊंगा, जिनको लॉर्ड लगाना होगा खुद से लिख लेना। कॉर्नवालिस, कॉर्नवालिस के समय पर स्थायी बंदोबस्त की नीति अपनाई गई थी। सहायक संधि की बात करते हैं तो वेलेजली नाम का जो एक इंसान था, वेलेजली, उसके शासनकाल में सहायक संधि अपनाई गई थी, है ना। और Rowlatt Act Chelmsford, William Chelmsford के समय पर किया गया था, है ना। और आपने बोला व्यपगत का सिद्धांत, ऑप्शन बिल्कुल सही है, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए अगला सवाल, आंसर बताइए क्या होगा, सभी बच्चे कोशिश करेंगे।
रेडियो कार्यक्रम की बात हो रही है, है ना। रेडियो, रेडियो पता है ना क्या होता है? इसमें आप पहले गाना सुना करते थे, देवियों और सज्जनों आज आपकी फरमाइश है। तो पहली बार भारत के अंदर रेडियो कार्यक्रम 23 में हुए थे, 1923 में हुए थे। जो आप बच्चे बता रहे हो आंसर 1936, ये तो सही है, लेकिन ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना इस समय हुई थी। 1936 में ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना हुई थी, है ना। पहली बार रेडियो कार्यक्रम 1923 में हुआ था, 1923 में। ठीक है, लॉक कर दिया जाए, लॉक कर दिया जाए, क्या बात कर रहे हो? लो लॉक, लॉक, अब इसको यहां पर कर दिया जाए, ठीक है, लॉक कर दिया जाए। ये 1923 में बॉम्बे में हुआ था पहली बार प्रसारण। 1936 में ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना आपको देखने के लिए मिलेगी। भारत में बनी पहली रंगीन फिल्म कौन सी? Which was the first colour film made in India? चार विकल्प आपके सामने, बताइए आंसर क्या। तू खींच मेरी फोटो, रंगीन वाली फोटो की बात की जा रही है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, रंगीन वाली फोटो की बात की जा रही है। पहले ऐसी फिल्म बना करती थी जिनमें आवाज नहीं हुआ करती थी, ऐसी ऐसी सारी चीजें होती थी, मतलब पिक्चर चल रही है बिना आवाज के, ऐसे पहले मूवी बना करती थी। तो पहली ऐसी मूवी का नाम क्या था? आप बोलेंगे राजा हरिश्चंद्र, 1913 के समय पर। 1913 मतलब समझ रहे हो, जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी पहले, 1913 के टाइम पे। फिर पहली कलर मूवी बनी, कलर्ड मूवी पहली कौन सी बनी? आलम आरा, आलम आरा, ठीक है, पहली आ, बोलने वाली मूवी, पहली बोलने वाली मूवी आलम आरा। और पहली रंगीन फिल्म की बात अगर करेंगे तो किसान कन्या, किसान कन्या पहली रंगीन मूवी थी। यहां पर आप देख लीजिए, पहली रंगीन मूवी कब बनी थी? 1937 में बनी थी, 1937 में। दादा साहब फाल्के ने बनाई थी पहली मूक फिल्म 1913 में राजा हरिश्चंद्र। पहली ध्वनि फिल्म मतलब पहली आवाज वाली फिल्म बनी थी आलम आरा 1931 के अंदर, 1931 के अंदर। मतलब पहली मूवी 1913, 13, 13 का उल्टा कर दो बन गया 31, 31 में बनेगी पहली आवाज वाली फिल्म आलम आरा। और फिर पहली कलर्ड फिल्म सैंतीस, 37, ठीक है सर। ये क्वेश्चन सेवंथ एट्थ की जीके बुक में था, है ना? फिर भी बच्चों से नहीं बना, बताओ। गुजरात पर अपनी जीत के उपलक्ष्य में अकबर ने फतेहपुर सीकरी में भारत का सबसे ऊंचा प्रवेश द्वार गेटवे ऑफ मैग्निफिसेंट बनवाया। इस प्रवेश द्वार का दूसरा नाम क्या? To commemorate his victory over Gujarat, Akbar built India's tallest gateway, Gate of Magnificence at Fatehpur Sikri. What is the other name of the gateway? Answer India Gate, option C. India Gate, option C. ठीक है, बिल्कुल रवि जी का आंसर बिल्कुल सही, ऑप्शन सी। सुनील का आंसर बिल्कुल सही। अरे भैया इंडिया गेट यहां पर बात की गई है क्या? फतेहपुर सीकरी। इंडिया गेट कहां है? इंडिया गेट दिल्ली में है, तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता। बताओ गेटवे ऑफ इंडिया कहां है? गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है। कश्मीरी गेट कहां है? कश्मीर में। कश्मीरी गेट कहां है कौन बताएगा? कश्मीरी गेट कहां है कौन बताएगा? कश्मीरी गेट कहां है कौन बताएगा? दिल्ली। क्या बात कर रहे हो, दिल्ली? कश्मीरी गेट दिल्ली में है, बिल्कुल सही, दिल्ली में है। और इस प्रश्न का आंसर बुलंद दरवाजा, बुलंद दरवाजा अपनी गुजरात जीत के उपलक्ष्य में अकबर, सम्राट अकबर ने बनवाया था, ठीक है।
ये सारे दरवाजों के बारे में जो जो यहाँ पर गेट लिखे हुए थे ना, सारे दरवाजों के बारे में लिखा हुआ है। बस कोल गेट के बारे में नहीं लिखा हुआ है कि तुम बोलोगे सर कोल गेट के बारे में बताइए ना, कोल गेट नहीं लिखा हुआ है। ठीक है सर, बी को ताला लगाइए, बी को ताला लगा दें, अगले सवाल में बी आएगा तब फिर कैसे आंसर करोगे, बी को अभी ताला लगा दिए तो ऐसा थोड़ी होता है, उसको भी आजाद रहने दो भाई। तुम भी इतना लड़ाई लड़के आजादी लिए हो, अच्छी लग रही है आजादी कि नहीं लग रही है? और तुम बोल रहे हो बी को सर ताला लगाइए, गलत बात है ना। आ जाओ। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में हरा रंग किस चीज का प्रतीक है? हरा रंग, देखिए जब भी बात की जाती है भारतीय ध्वज की, राष्ट्रीय ध्वज की, तो एक ऐसी चीज होती है, ये लंबाई कितनी? दो। अगर ये लंबाई आप दो मानेंगे तो ये लंबाई आप तीन मानेंगे, तो मतलब चौड़ाई और लंबाई का अनुपात कितना हो गया? दो अनुपात तीन। क्लियर? एक हो गया केसरिया रंग, एक हो गया केसरिया रंग। केसरिया रंग सबसे ऊपर होगा सबसे नीचे होगा? जल्दी से बताओ, केसरिया रंग सबसे ऊपर होगा कि सबसे नीचे होगा? कुछ बच्चों को तो अभी यही नहीं पता होगा। जो ऑरेंज टाइप का दिखता है उसको केसरिया बोलते हैं, ये तो सभी को पता है ना। देख लो, कुछ बच्चे नीचे लिख रहे हैं। जो बच्चे नीचे लिख रहे हो अपने पापा के पास जाना, उनको उनका चप्पल पकड़ाना और बोलना पापा हमें कम से कम दस मारिए। ठीक है। हरा रंग कहां होगा? हरा रंग कहां होगा जल्दी से बताओ। नीचे हरा, वेरी गुड, नीचे हरा। बीच में कौन सा होगा? सफेद बीच में, है ना। और एक नीले कलर की पट्टी होगी, नीले कलर की एक बीच में धारियों वाला एक चक्र होगा। इसमें 24 तीलियां होंगी। कितनी? 24।
है ना, ऐसा ही कुछ दिखता है ना। तो ये जो केसरिया है, केसरिया नाम से एक गाना भी आया था ना, तो जो केसरिया है ये किस चीज का प्रतीक है? साहस का, है ना। जो केसरिया है वो साहस का प्रतीक है। जो सर ऊपर वाला येलो दिख रहा है, येलो दिख रहा है, येलो है नहीं, ठीक है। नीचे वाला हरा, हरा किस चीज का प्रतीक है? समृद्धि का, मिट्टी का, है ना। अब बीच वाला आपने बोला ये 24 तीलियां हैं। अब बहुत ज्यादा सीरियस नहीं लेना है, कुछ ऐसा ही आपको दिखेगा, ठीक है। आंसर क्या हो गया? आंसर हो गया इस सवाल का, हरा रंग किस चीज का प्रतीक है? आप बोलेंगे मिट्टी और समृद्धि का, relation with soil and prosperity, ठीक है। सफेद वाला शांति का, यहां पर आपको लिखा मिल जाएगा। केसरिया रंग साहस का प्रतीक है, सफेद रंग सत्य और पवित्रता शांति का प्रतीक है, हरा रंग जीवन की प्रचुरता, मिट्टी, समृद्धि का प्रतीक है। चौड़ाई और लंबाई का अनुपात आपको दो अनुपात तीन देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा डिजाइन आपको सारनाथ पर मिल जाएगा, पिंगली वेंकैया जी के द्वारा डिजाइन किया गया था, 24 तीलियां आपको मिल जाएंगी, ठीक है। चलिए सवाल, सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे अपॉइंट किया गया है? Who has been appointed as chairman of the 16th Finance Commission? Shaktikanta Das, Raghuram Rajan, Arvind Panagariya या Alok Gandhi? C for car, अच्छा कार, कार चलानी है, अरविंद पनगरिया, अरविंद पनगरिया, ठीक है, अरविंद पनगरिया। शक्तिकांत दास कौन है? आप बोलेंगे आरबीआई के वर्तमान governor, Reserve Bank of India के वर्तमान गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। अरविंद पनगरिया सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष भी कौन थे? National Institute for Transforming India के पहले उपाध्यक्ष कौन? आपने बोला अरविंद पनगरिया। थल सेना के तीसवें प्रमुख कौन? बताओ जल्दी से। क्वेश्चन नंबर क्यों भूल जाते हैं सर? क्वेश्चन नंबर मैं डालता ही नहीं हूं।
बताइए जल्दी से। तीसवें प्रमुख उपेंद्र द्विवेदी। ये दिनेश कुमार त्रिपाठी कौन है? नेवी चीफ, नेवी चीफ, ठीक है। ओडिशा के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? Who has taken oath as new chief minister of Odisha? ये देखो ओडिशा के मुख्यमंत्री की फोटो, ठीक है, ओडिशा के मुख्यमंत्री की फोटो। बताओ आंसर क्या होगा? कुछ बच्चे ए बोल रहे हैं, कुछ बच्चे सी बोल रहे हैं, कुछ बच्चे बी बोल रहे हैं, एक बच्चे ने तो डी भी बोल दिया, जाहिद। वाह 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 वाह, ये कौन है? देखो तुम लोग को कंफ्यूज कर दिया ना। अब यहां अगर पढ़ोगे तो लिखा हुआ है कि हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री बने हैं। इनका नाम क्या है? ये हेमंत सोरेन है, हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री, झारखंड के सीएम। यहां आपसे उड़ीसा की बात की गई है, उड़ीसा के मोहन चरण मांझी होंगे, उड़ीसा के मोहन चरण मांझी होंगे, ठीक है। क्लियर? आया मजा? दिया शिवम सर ने धोखा? बताओ, शिवम सर की बात मान लेते हो, ऐसा थोड़ी होता है। जितने तरीके होते होंगे किसी को गुमराह करने के, है ना, तुम लोग का मोए मोए करने के, सारे तरीके मैं आजमाऊंगा। और मैं ये बड़े ही गर्व के साथ बोलता हूं कि एग्जाम के पहले इतना मैं तुमको कंफ्यूज करूंगा कि एग्जामिनर के लिए कोई चांस बचेगा ही नहीं कि वो तुमको कंफ्यूज कर पाए, है ना। मैं फोटो दिखा के कंफ्यूज कर रहा हूं, देखो। चलो, झारखंड के नए राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया? अब झारखंड के राज्यपाल की बात की जा रही है। आपके एग्जाम में सीएम, राज्यपाल, यहां से सवाल आता ही आता है।
तो आंसर क्या हो जाएगा? संतोष कुमार गंगवार, संतोष कुमार गंगवार, संतोष कुमार गंगवार, संतोष कुमार गंगवार। सीपी राधाकृष्णन महाराष्ट्र के, सीपी राधाकृष्णन कहाँ के? महाराष्ट्र के। इसके अलावा आपने बोला रामेन डेका छत्तीसगढ़ के, रामेन डेका छत्तीसगढ़ के, रामन डेका छत्तीसगढ़ के सीएम हैं। गुलाब चंद्र कटारिया पंजाब के। आ, ये सारे जितने भी नाम हैं यहाँ पर सारे राज्यपाल के नाम हैं, सारे राज्यपाल के नाम हैं, सारे राज्यपाल के नाम हैं। ठीक है, चलो तो आज के लिए इतना ही। एक सवाल देख लो, जगत प्रकाश नड्डा जी को पोर्टफोलियो में कौन सा मंत्रालय प्रदान किया गया है? मतलब जगत प्रकाश नड्डा जी वर्तमान में किस चीज के मंत्री हैं, ये आपको बताना है। इस सवाल से मुलाकात करेंगे अगली क्लास में। अगली क्लास के लिए आप और शानदार तरीके से तैयार होकर आएंगे।